जालो दोस्तों कैसे हैं आप सभी वेल्कम बैक टो वर न्यू वीडियो तो दोस्तों मैं लक्षमन चंदा फिर से आगे हूं कहाँ जाड़ी किनी वीडियो के साथ तो दोस्तों यह है दा ओल ल्यू वर्णा 2024 यह आप सामने वेरियंट देख रहे हैं यह है SX वेरियंट टर्बो DCT में मतब यह 1.5 लिटर टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजिन के साथ है इसके अंदर आपको काफी सारे बड़ी है बड़ी है फीचर देखने को मिलते हैं कैसे यह डिफर है SX ओप्शनल से क्या-क्या फीचर ओफर करती है क्या इसके प्राइजिंग है क क्या क्या आपको देखने को मिलता है सब कुछ जानेंगे आज किस वीडियो में बीना किसी तरी के शुरू करते हैं आज किस वीडियो को लेट्स गो क्या है प्राइजिंग की बात करो तो इस पर्टिकुलर वेरियंट की SX Turbo DCT आपको 16.11 लक एक शुरूम प्राइज देखने को मिलनेगा और 18.6 लक आपको ओन रोड प्राइज देखने को मिलेंगे दिल्ली ओन रोड प्राइज देखने को मिलेंगे बाकि आपको इस गाड़ी से रिल कि आपको location भी description box में देखने को मिल जाएगी दोस्तों सबसे पहले शुरुबात करते हैं इसके exterior से कुछ ऐसी देखने को मिलते हैं काफी future sticks ही आपको इसकी look देखने को मिलती है यहां पर आपको देखने को मिलेंगे इसके headlamps low beam and high beam देखने को मिल जाएगा इसके अंदर नीचे की तरफ देखेंगे तो यहां पर आपको देखने को मिलेंगे turning indicators and front में देख सकते हैं आपको parking sensors देखने को बिलते हैं देख सकते हैं जो पूरी यहां पर आजेगा Hyundai का logo बीच ओ बीच टू वाइपर एंड टू वोशर देखने को मिलेंगे फ्रेंट में बोनट पर देख सकते हैं काफी जादा आपको sharp edges देखने को मिलेंगे जो देखने में काफी जादा बड़ी है लग रहे हैं तो यह था दोस्तों complete इस गाड़ी का front profile अब चलते हैं साइड में साइड में चलके explore करते हैं गाड़ी के side profile को कुछ ऐसी देखने को मिलती है गाड़ी आपको side से काफी जादा बड़ी सी आपको देखने को मिलेंगी जहां पर आपको सबसे पहले attract करेंगे इसके black alloy wheels देख सकते हैं 16 इंचिस के आपको level देखने को म पीच अगर उपर की तरफ देखें तो यहां पर कहीं पर भी आपको cladding वगरा देखने को नहीं मिलेगी इस साइड आएंगे इसके बड़े से ORVM with integrated turning indicators और ORVM देख सकते काफी जाद आपको broad देखने को मिलते हैं door handles की बात करो तो silver color में आपको door handles देखने को मिलेंगे A pillar आजेगा body colored B pillar आपको देखने को मिलेगा black matte out में and C pillar again आजेगा body colored यहां पर देख सकते हैं आपको silver की finishing देखने को मिलेगी जो देखने में काफी जादा बड़िया लग रही है उपर की तरफ single panel sunroof आजेगी black color में shark fin and tina and इस side आपको देखने को मिलेगा इसका fuel tank area काफी यादा आपको n tiya जाए न ही साइड में जो देखने में साइड में काफी जादा बड़िया लग रही है यहादी तो कुछ आएसा देखने हो बिलता है को अब सबसे पहले देखने मिलेंगे इसके connected टेल लैंप बीच ओबीच वर्ना की बैजिंग इस सेट देखेंगे तो 1.5 टर्बो की बैजिंग आपको देखने हो मिल जाएगी यहां आजाएंगे इसके टूर्निंग इंडिगेटर्स एंड यहां देख सकते आपको काफी अच्छा पैटन देखने हो मिल जाते इसके लाइ बंपर में आपको ब्लैक ब्लैक प्यानोर फिनिशिंग की स्किट प्लेट भी देखने को मिल जाएगी जो देखने में काफी जादा बटीया लग रही है लिचा कि तरफ यहां पर देखिएंगे तो यहां पर आपको रिफ्लेकटर देखने को मिलेंगे इससे डाजेंगे डीफोगर हाई मॉंटेट स्टॉप लैंप एंड यहां आएगा इसका रेर व्यू कैमरा एंड यहां पर आपको देखने को मिलेगा इलेक्ट्रो मैगनेटिक बटन इसका टेल गेट ओपन करने के लिए कुछ ऐसा देखने को मिलता है आपको इसका बूट स्पेस जिसमें देख सकते हैं दो बंदे काफी अराम से आ जाएंगे और एक बंदा लेट के भी जा सकते हैं रोड ट्रिप वगएरा पर जाना हो तो लैंप की बात करने तो आपको लैंप वगएरा नहीं देखने को मिले इस तरफ democratic टरफ कहीं पर आपको नहीं देखने को मिलता लैंप का बट यहश्छ न किवर नहीं किया गया जो फोड़ा सा disappointment है बाकी कि फिटिंग एंड फिनिशिंग काफी यदा अच्छी है बस यहीं पे थोड़ा सा और ध्यान देना हाँ खैर कोई नहीं अभी के लिए इसको बंद कर देते हैं यहाँ पर आपको दो लैंप भी देखने को मिल जाएंगे इसके नंबर प्लेट के लिए काफी हलका टेलगेट देखने को मिलता है बाकी सब बढ़ी है तो यह दा दोस्तों कम्प्लीट इस गाड़ी का एक्स्टीरियर अब चलते हैं इंटीरियर में इंटीरियर में चलके एक्स्प्लोर करते हैं इस गाड़ी के इंटीरियर को इंटीरियर में चलने से पहले मैं आपको इस गाड़ी कीज दिखा जाता हूँ कुछ ऐसी आपको इस गाड़ी कीज देखने को मिलती है जहां पर आपको मिलेगा लॉक बटन अनलॉक बटन एंड इसे होल्ड करके रखेंगे दोबारी अगर मैं लोक करूँ इस गाड़ी को अगेन एंड इसे होल्ड करके रखूँगा तो ये गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी देख सकते हैं गाड़ी अभी स्टार्ट हो चुकी है और अगर मैं इसे दुबारा होल्ड करके रखूँगा तो ये गाड़ी अपने बंद हो जाएगी अब ये गाड़ी बंद हो चुकी है एंड यहाँ पर मिलता आपको बूट ओपनर के लिए यहाँ बंद आपको मैनुवली ही करना पड़ेगा कि यहाँ आपको देखने को मिल जाता है रिक्वेसंसिंग का फीचर शर्ट ऐसाओ को इस गाड़ी का इंटीरियर जो देखने में काफी यादा बढ़िया है ओल ब्लैक थीम में ये इंटिरियर टर्बो में ओल ब्लैक थीम में देखने को मिलता है जो देखने में काफी यादा बढ़िया सा लग रहा है यहाँ पर आपको जगा जगा रेड कलर की लाइनिंग देखने को मिल जाएगी एस इवेंट की आसपास देख सकते हैं उस तरफ भी देख सकते हैं जो देखने में काफी यादा बढ़िया सा लग रहा है ड्राइवर साइड डोर आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको लैदर की फिनिशिंग देखने को मिल जाएगी एंड यह रेड स्टिचिंग आजेगी पीच में चारो पावर विंडोस रिलेटिड कंट्रोल लोक अन लोक बटन ओर विम फोल्ड अन फोल्ड करने के लिए बटन ओर वगेरा एड्जस्ट करने के लिए आपको बटन यहाँ पर देखने को मिल जाएगा ग्रैब हैंडल आजेगा इस तरफ नीचे की तरफ टू वाटर पॉ इंटिर्ययर में चलके एक्स्प्लोर करते हैं छोड़े की चीज़ों को देख सकते हैं कुछ ऐसा आपको इंटिरियर देखने को मिलेगा और ब्लयक इंटिरियर होने की वजह से ना इसमें बहुत जादा गर्मी हो गये है बहुत जादा हीट होगी है यहाँ पर आपको पु यहां पर देखने पूर्प देखने को मिलेंगे, जिसे आप यहां से कंट्रोल कर सकते हैं, देख सकते हैं कूछ ऐसे, और यहाँ पर आपको cruise control से related control देखने को मिल जाएंगे driver display, tire pressure monitoring system अब देख सकते हैं आप पूरी digital screen देखने को मिलती है driver side end बीच में infotainment system भी आपको digital देखने को मिलता है पीछे की तरफ देखेंगे तो paddle shifters दिए गए है यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे इसके turning indicator से related control और यहाँ पर आजाएंगे इसके wiper से related controls automatic IRVM आपको देखने को मिलेगा blue link की connectivity के साथ और यहाँ पर tour SOS का button भी दिया गया है यहाँ पर देखेंगे तो आपको two LED lamps देखने को मिल जाएंगे सबसे बढ़िया चीज single panel sunroof आ जाती है इस गाड़ी में अभी के लिए इसे बंद कर देते हैं center console की बात करूँ तो आपको कुछ ऐसी lining देखने को मिलेगी अगर मैं screen की बात करूँ न यह थोड़ी driver side की तरफ tilt है यहाँ पर आपको lining देखने को मिल जाएगी red color की जो देखने में काफी जादा बढ़िया लग रही है यहाँ पर अगर आप notice करेंगे न यह रेयर seatbelt warning की indicators दिये गए हैं front में airbag की bedging आजेगी इस तरफ leather की finishing देखने को मिलेगी यहाँ पर उपर की तरफ soft plastic देखने को मिलेगा यहाँ पर देखेंगे तो आपको globe box देखने को बिल जाता है काफी अच्छे space के साथ काफी deep है यह और cold भी है यहाँ पर देखने को मिलेगा आपको type c का socket usb socket 12v का power socket and wireless charging का feature भी आजाता है एंड यह राई इसका dct gearbox manual आपको handbrake देखने को मिलेगी silver finishing आदेगी यहाँ पर tube cup holders armrest देखने को मिलेंगे slide adjustable with storage काफी अच्छी खासी storage आपको देखने को मिल जाती है और यह भी cooled है तो यह था दोस्तो complete इस गाड़ी का front interior अब चलते है rare में rare में चलके explore करते हैं इस गाड़ी के rare interior को एक चीज़ और यहाँ पर आपको traction control और idle start stop button जैसे features देखने को मिल जाएंगे rare में भी आपको देखने को मिलेगा silver finishing में door opener पुछ ऐसा देखने को मिलता आपको इसका rare का door silver finishing में यहाँ पर door opener आ जाएगा windows related control दिये गए है grab handle leather finishing यहाँ पर red stitching देखने को मिलेगी आपको देखने को मिलेंगे इसके rare में बाकी rare seats की बात करूँ तो देखते है इसका comfort वगएरा कैसा है rare seats में देख सकते काफी अच्छा खासा आपको leg space देखने को मिल जाता है और headroom भी यार बोट को headroom देखने को मिल जाता है यहाँ पर बीचो बीच यहाँ पर दिया गया armrest और यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे rare के AC vents फोन रखने का space दो टाइप सी सॉकेट एंड कुछ ऐसा देखने को मिलेगा इसका front interior rare sitting से जो देखने में काफी जाधा बढ़िया लग रहा है black color में यह गाड़ी काफी जाधा बढ़िया और काफी जाधा premium सी लग रही है sunroof आपको कुछ ऐसी देखने को मिलती है driver side sun visor में आजएगा vanity mirror without light and co driver side आजएगा vanity mirror without light rare में देखेंगे तो यहाँ पर आपको light देखने को मिलेगी grab handle hook आपको देखने को मिलेगा luggage hold करने के लिए अगेन grab handle इस side आपको hook देखने को नहीं मिलता तो कैसी लगी आपको यह गाड़ी interior और exterior से नीचे comment section में जरूर बताना एक बार ही इसका ना engine check out करते हैं इसका hood open करके इंजन चेक आउट करते हैं एक बड़ी इसका कुछ ऐसा देखने को मिलते हैं इसका 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन hood आपको काफी ज़्यादा heavy देखने को मिल जाता है insulation आजेगी बीच में जो इसका 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन है वो प्रोडियूस करते है 157 पेस की max power and 253 अनेम का torque मतब काफी ज़्यादा fun to drive है ये चलाने में बाकी इस गाड़ी का driving experience भी आपको चैनल पे देखने को मिल जाएगा उपर आई बटन में मैं इसकी वीडियो डाल दूँगा अभी चेक करना उसे तो कैसी लगी आपको ये गाड़ी नीचे comment section में जरूर बताना और ऐसी ही more informative व कर दो कर दो कि अवी नीचे को में जरूर आपको ये लागी आपको ये जरूर आपको ये एखने करेंगा रहागा ज़र को में मैं ह।